हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है Bacterial disease vaccine, यानी कि बैक्टीरिया से होने वाले जो डिजीज़ होते हैं मेन मेन उनकी जो vaccine है हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके पहले वाली वीडियो में हमने वायरस के जो vaccine होते हैं उनके बारे में डिस्कस किया था। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डीपीटी। किसकी बात करेंगे? डीपीटी की, यानी कि जो डीपीटी का टीका होता है कब लगता है, ठीक है। तो जो डीपीटी होता है, ये vaccine होती है डीपीटी, ये कब लग जाती है? बचपन में लगती है। डी का मतलब होता है डिप्थीरिया, क्या होता है? डिप्थीरिया। और पी का मतलब होता है पर्ट्यूसिस एंड टी का मतलब होता है टिटनस, ठीक है। डी टी का मतलब टिटनस, पी होता है पर्ट्यूसिस और डी का मतलब होता है डिप्थीरिया। तो ये जो बैक्टीरिया होते हैं, ये मतलब जो vaccine होती है ये तीन डिजीज़ के लिए यूज़फुल होती है। तो डीपीटी, इसका फुल फॉर्म पेपर में आ जाता है अक्सर कि डीपीटी का फुल फॉर्म बताइए। तो टिटनस से बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं, टी से भी पी से भी, क्योंकि बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जो टी से और डी से भी होती हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा डीपीटी यानी कि diphtheria, pertussis and tetanus. Pertussis को क्या बोलते हैं? काली खांसी भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये हो गया इसके vaccine, मतलब vaccine का फुल फॉर्म हो गया। और डिप्थीरिया जो होता है किससे होता है? कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरी से होता है। पर्ट्यूसिस किससे होता है? बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस से होता है। टी ये टिटनस किससे होता है? क्लॉस्ट्रीडियम टिटैनी से होता है, ठीक है। ये इनके vaccine के नेम हो गए, ये वायरस का नाम हो गया, ये डिजीज़ का नाम हो गया। अब बात करते हैं इनका जो vaccination होता है, इनकी डोज जो होती है कितनी डोजेज होती हैं। तो ये जो मतलब होता है vaccine, ये जो होता है इसकी फिफ्थ डोज होती है। कितनी? पाँच डोज होती है, एक दो तीन चार पाँच, पूरे पाँच डोज इसके होते हैं। जो पहला डोज होता है वो छः वीक का, यानी बच्चा जब छः वीक का यानी कि छः हफ्ते का हो जाता है, यानी कि एक महीने दो हफ्ते का जब बच्चा हो जाता है तो पहली डोज लगाई जाती है, ठीक है। और फर्स्ट डोज लगने के छः हफ्ते बाद क्या होता है, सॉरी चार हफ्ते बाद क्या होता है, दूसरा डोज लगता है। और दूसरे डोज लगने के चार हफ्ते बाद तीसरा डोज लगता है। और तीसरे डोज के छः महीने बाद चौथा डोज लगता है। और चौथे डोज के तीन साल बाद लगता है पाँचवा, यानी कि लास्ट डोज। तो जो डोज नंबर फोर है और डोज नंबर क्या है, सिक्स है, सॉरी फाइव, डोज नंबर फोर और सिक्स जो वो क्या है, बूस्टर होता है। बूस्टर जो होता है वो एक्स्ट्रा इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है बच्चे को, इसलिए बूस्टर लगाया जाता है, जो कि छः महीने और तीन साल के बाद लगाया जाता है। यानी कि चौथा पाँचवा डोज कैसा होता है, बूस्टर की तरह होता है। तो एक तरह से देखा जाए तो ये तीन डोज वाला ही vaccine है, क्योंकि बाकी दो डोज कैसे होते हैं, बूस्टर होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके नेक्स्ट बीमारी कौन सी होती है।
तो दूसरा है ट्यूबरक्लोसिस यानी कि टीबी। टीबी किससे फैलता है? टीबी जो होता है, ट्यूबरक्लोसिस जो होता है वो किससे फैलता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से फैलता है। इसके टीके का नाम क्या? बीसीजी। बीसीजी बहुत मतलब एग्जाम में पूछा जाता है। तो बीसीजी का फुल फॉर्म होता है बैसिले कॉलमेट ग्यूरिन। बी का मतलब बैसिले, सी का मतलब कॉलमेट और जी फॉर ग्यूरिन। ये इसका टीका जो होता है बचपन में जब बच्चा पैदा होता है तभी लग जाता है, ठीक है। इसकी सिंगल डोज होती है, ये सिर्फ एक डोज का होता है, जब बच्चा पैदा होता है तो ही इसको लगा दिया जाता है। फिर नेक्स्ट बीमारी है मेनिंगोकॉकल। कौन सी बीमारी है? मेनिंगोकॉकल मेनिंजाइटिस, यानी कि जो मेनिंजाइटिस होता है हमारे ब्रेन में ये बीमारी आती है। ये क्या है? निसेरिया मेनिंजाइटिस से फैलता है और इसके vaccine का नाम है मेनिंगोकॉकल vaccine, यानी कि बीमारी से रिलेटेड इसका नाम है vaccine. जितनी भी vaccine होती हैं उनका नाम उनके वायरस से या फिर उनकी बीमारी से मिलता जुलता ही रहता है। इसकी भी दो डोज होती है। पहली डोज जब होती है बच्चा नौ महीने का हो जाता तब लगाई जाती है, ठीक है। और फर्स्ट डोज यानी कि नौ महीने के बाद जब बच्चा नौ महीने का हो गया तो पहला डोज लग गया। उस फर्स्ट डोज के नौ बारह महीने बाद क्या होता है? सेकंड डोज लगता है, यानी कि जो बच्चा दो एक सॉरी नौ महीने प्लस नौ बारह महीने कितने हो जाएंगे? इक्कीस महीने, यानी कि बच्चा लगभग दो साल का होने वाला होता तब सेकंड डोज लगता है। जो अगली बीमारी है वो है टाइफाइड। टाइफाइड जो होती है वो साल्मोनेला टाइफी से फैलती है और इसके vaccine का नाम भी क्या है? टाइफाइड है, टाइफाइड vaccine. ये भी दो डोज की होती है। जो पहला डोज होता है वो नौ हफ्ते का जब बच्चा होता है तब लगाई जाती है और दूसरा डोज जो होता है वो क्या होता है? पहले डोज लगने के पंद्रह महीने बाद लगाया जाता है, यानी कि लगभग एक वर्ष तीन महीने के बाद लगाया जाता है, ठीक है। फिर आता है नेक्स्ट क्या है? निमोनिया। निमोनिया जो होता है वो किससे फैलता है? स्ट्रेप्टोकॉकस निमोनी से फैलता है। स्ट्रेप्टोकॉकस निमोनी से फैलता है। इसके vaccine का नाम क्या है? Pneumococcal conjugate vaccine. Pneumococcal conjugate vaccine यानी कि पीसीवी, न्यूमोकॉकल पॉलीसेकेराइड vaccine, ठीक है। इसके vaccine का नाम है। इसके vaccine को पीसीवी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पीसीवी। पी का मतलब है न्यूमोनिया, ठीक है, न्यूमोकॉकल। पी का मतलब क्या है? न्यूमोकॉकल। सी का मतलब क्या है? कॉन्जुगेट। और वी का मतलब क्या है? vaccine, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? पी फॉर, पी का मतलब क्या हो जाएगा? न्यूमोकॉकल हो जाएगा। सी का मतलब क्या हो जाएगा? कॉन्जुगेट हो जाएगा। और वी का मतलब क्या हो जाएगा? vaccine हो जाएगा, ठीक है। इसको और ये एक और vaccine होती है, इसको क्या कहते हैं? न्यूमोकॉकल पॉलीसेकेराइड vaccine भी कहते हैं, ठीक है। इसकी कितनी डोज होती है? चार डोज होती है। पहला डोज जब बच्चा छः महीने का होता है तब लगता है, सॉरी छः हफ्ते का होता है, यानी कि एक वर्ष सॉरी एक महीने दो हफ्ते का बच्चा होता है, यानी कि जब बच्चा छः हफ्ते का हो जाता है तो पहला डोज लगता है। और दूसरा डोज कब लगता है? जब बच्चा चार हफ्ते का हो जाता है।
यानी कि छः हफ्ते के पहला डोज लगेगा और इस पहले डोज के चार हफ्ते बाद क्या होगा, दूसरा डोज लगता है। तीसरा डोज कब लगेगा, दूसरे डोज के चार हफ्ते के बाद लगाया जाएगा तीसरा डोज। और चौथा डोज कब लगता है, तीसरे डोज के छः महीने के बाद लगता है चौथा डोज। और चौथा डोज क्या होता है, बूस्टर होता है, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं ख़त्म करते हैं। कैसे लगी मेरी class, please like share subscribe ज़रूर करिए ताकि मैं आपके लिए इससे भी अच्छी अच्छी वीडियो बना सकूँ। Thank you.